नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के आपके राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज आपका शिक्षा, स्वास्थ्य और रोज़गार से संबंधित दिन कैसा रहने वाला है। दोस्तों, आज आपके तीन काम बनेंगे, लेकिन इन कामों को करने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है कौन कौन से उपाय करने हैं, आज हम इसके बारे में आपको बताएँगे। दोस्तों, सबसे पहले जानेंगे आज के पंचांग के बारे में। आज दिनांक रहेगा 11 अप्रैल 2023, मास रहेगा वैशाख पक्ष कृष्ण पक्ष, तिथि रहेगी पंचमी, मंगलवार प्रातः सात बजकर सत्रह मिनट तक। दोस्तों, आज आपके लिए शुभ समय अभिजीत मुहूर्त रहेगा प्रातः ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर अठावन मिनट तक और अशुभ समय राहु काल का समय रहेगा दोपहर तीन बजकर तैंतीस मिनट से सायं पाँच बजकर नौ मिनट तक। दोस्तों, इस समय में आप कोई भी शुभ काम ना करें। दोस्तों, जाने आज आपका राशिफल कैसा रहेगा। दोस्तों, आज का दिन आशाओं के विपरीत रहने वाला है। सोची हुई योजना आरंभ में सफल होती नजर आएँगी, परंतु दोपहर तक इनसे निराशा ही मिलेगी। आज आप जिससे भी सहायता मांगेंगे वो भ्रम की स्थिति में रखेगा। आज आप आत्मनिर्भर होकर अपने कार्यों को करें। भागीदारी से धन को लेकर अनबन हो सकती है। मीठा व्यवहार रखने पर भी लोग आपको केवल कार्य निकालने के लिए इस्तेमाल करेंगे। कार्य क्षेत्र की भड़ास घर पर निकालने से घर का माहौल भी बेवजह खराब होगा। पुराने कार्यों को पूर्ण करने की चिंता रहेगी। प्रेम प्रसंगों से निराश रहेंगे। दोस्तों, आज का दिन आशानुकूल भी रहने वाला है। सेहत उत्तम रहने से कार्यों को मन लगाकर करेंगे, लेकिन किसी के हस्तक्षेप करने से मन दुखी हो सकता है। किसी के ऊपर ध्यान न रखे, किसी के ऊपर ध्यान न दे, एकाग्र होकर अपने कार्य में लग रहे। धन एवं सम्मान दोनों मिलने के योग हैं, लेकिन उधार के व्यवहार बढ़ने से असुविधा भी होगी। व्यवसाय में वृद्धि के लिए निवेश करना शुभ रहेगा। भाई बंधुओं का सहयोग आज अपेक्षाकृत कम ही रहेगा। महिलाओं को छोड़ घर के अन्य सदस्य आपसे ईर्ष्या रखेंगे। स्त्री से सुखदायक समाचार मिलेंगे। दोस्तों, जो आज ये आपके तीन काम बनने वाले हैं, इन कामों को करने से पहले आपको हनुमान मंदिर में जाना है और वहाँ पर हनुमान चालीसा का पाठ करना है, तभी आपके ये तीनों काम सिद्ध होंगे। दोस्तों, आज आपके लिए शुभ दिशा रहेगी उत्तर, शुभ अंक रहेगा पाँच और भाग्यशाली रंग रहेगा सफ़ेद रंग और आज आपके लिए भाग्य फल रहेगा अस्सी प्रतिशत। धन्यवाद।